हलो बच्चो, how are you, कैसे हो बच्चो आप सब, I hope क्या आप बच्चो अच्छे ही होंगे, चलिए बच्चो, आज आपकी कौन्सी क्लास है बटा क्लास है आपकी 3, 4, कौन्सी क्लास है बच्चो आपकी, 3 और 4, ठीक है, टॉपिक नंबर है हमारा इसमें 15, ठीक है, इससे पहले हम आपके 14 टॉपिक कम्प्लिट को आ चुके हैं, जिन में मैंने आपको फ्लास बनाने बतायते हैं बहुत सारे, ठीक है, अब हमारा टॉपिक नंबर है 15, इसमें हम क्या बनाएंगे, लीव्स यानि की पत्तियां बनाना सीखेंगे, कि पत्तियां कितनी सारी होती हैं, अलग-अलग तरीके की होती हैं लीव्स, तो अलग-अलग तरीके की मैं आपको आज लीव्स बना कर दिखाऊंगी, तो सभी बच्चे सबसे पहले क्या करेंगे, एक एरेजर, पैंसिल, शौपनेर, एंड रप पेपर लेकर बैठेंगे, वीडियो को देखते रहेंगे, उसी तरीके से याँ पहले रप पेपर को बनाएंगे बेटा, फिर अपनी ड्राइंग की नॉट बुक में बनाएंगे, चलिए, यूर रेड़ी, स्टार्ट करते हैं, पत्तियों में हमें क्या करना है, कलर करना है, रंग भरना है, उके, कॉलर इट, सबसे पहले हम बनाते हैं, रोल्स, रोल्स के लीव, ठीके, अब हम बनाते हैं, मैरी गोल्ड, याने की गैंदे की फूल की लीव, ठीके, नेक्ट बनाएंगे हम, कनेर के फ्लावर की लीव, सभी को समझ जा रहा है, बच्चो, और सभी को, दिखाई भी दे रहा होगा, ठीके, अब हम बनाते हैं, हीवी इसकस, याने की गुडल के फूल की लीव, की, याने की लीव, ठीक है और अब हम बनाएंगे Sunflower ठीक है Tea leaf अब हम बनाएंगे lotus flower की लीव ठीक है ओके बच्चो तो यह हमारी कितनी leaves हो गई है यह हमारी one two three four five six six leaves हमने बना ली है और अब हमें इसमें करना क्या है बच्चो अब हम इनमें करेंगे color ठीक है यह हमारी rose यह marigold गुडल कनेर गुडल sunflower याने की सूरज मुखी और यह lotus leaves ठीक है तो यह हमारी six leaves आपकी complete हो चुकी है इसी तरीके से आप इन्हें अपनी drawing की notebook में बनाएंगे and इनमे color करेंगे ओके I hope कि आपको यह समझ में आई होंगी और आप इन्हें बहुत सफाई से अपनी drawing की notebook में करेंगे thank you बच्चो बच्चो बच्चो